बच्चन गेट्स दग्रेट सेंटा बच्चे क्रिस्मस का बेसबरी से इंतिजार करते हैं क्यूंकि क्रिस्मस की राद उनका प्यारा प्यारा सेंटा आता है उन्हें धेर सारे गिप्ट्स देता है और जादुई दुनिया की सैर करवाता है क्रिस्मस की छुटिया जल रही थी गट्टु जिंकी ने सेंटा की कई सारी कहानिया अपने दोस्तों से सुनी थी सेंटा सपने में आता है धेर सारे गिफ्स, चॉकलेट्स और खिलो ने लाता है पता है पिछले साल मेरे सपने में सेंटा आया था कैसा था वो? उसने लाल टोपी पहनी थी लाल लाल सूट और ब्लैक ब्लैक जूते थे उसके लंबी लंबी सफेद दाड़ी थी उसकी पेट पर एक बड़ी सी पोट ली थी जिसमें बहुत सारे गिफ्ट्स, चॉकलेट्स और मैजिक था वाव! हाव इंट्रस्टिंग! क्या सेंटा ने वो सब तुमें दे दिया जॉन? हाँ, मैं जब सो रहा था तब आसमान से उड़ता हुआ एक सेंटा खिड़की से उतर कर मेरे कमरे में आया और मेरे लिए बहुत सारे खिलों ने चॉकलेट्स और गिफ्ट्स रकट चला गया सुबह मैंने आखे खोली तो सेंटा को थैंक्स का और वो सब कुछ ले लिया जॉन, सेंटा हमारे भी पास आएगा ना हमें भी सेंटा से मिलना है और वो तो पता नहीं लेकिन मेरे एक कजन ने सेंटा को बुलाने का एक आइडिया दिया था मुझे प्लीज, प्लीज, जॉन आमें भी बताओ ना वो आइडिया तो सुनो सेंटा को बुलाना है तो सोने से पहले अपने कमरे में तुम्हें आखे बंद करके जाना होगा आग खोल कर किसी को नहीं देखना है बस मन ही मन सेंटा को याद करना है और उसे इन्वाइट करना है धीरे धीरे तुम्हें नीद आने लगेगी तुम सो जाओगे और बारा बजने के बाद सेंटा आसमान से उतर कर तुम्हारे कमरे में आएगा गट्टू चिंकी ने ठान लिया कि वो क्रिस्मस की रात बारा बचे सेंटा को अपने कमरे में बुलाएंगे रात का खाना खाकर गट्टू चिंकी अपने कमरे में जाने लगे और चलते चलते दिवार से टकरा गए श्श्श गट्टू चिंकी ध्यान कहा है तुम्हारा मम्मी प्लीज हमसे बात मत करो हमारी आखे बंध है और हम बस सेंटा को ही देखना चाहते है ये तुम्हें किसने कहा कि सेंटा को बुलानी के लिए आखे बंध करके ही जाना पढ़ता है जौन ने बताया किसी का चहरा नहीं देखना आँख बंद करके सैंटा को बुलाना है और कमरे में जाकर सो जाना है फिर बारा बजे आसमान से उतर कर सैंटा हमारे कमरे में आएगा और हमें धेर सारे गिफ्स देगा ये सुनकर मम्मे और पापा दोनों हसने लगे ये बच्चे भी ना पता नहीं क्या क्या सोचते हैं गट्टु चिंकी फिर से चलने लगे और फिर से दिवार को टकरा गए ठीक है बाबा तुम अपनी आखे बंद ही रखो मैं और पापा तुम दोनों को बिस्तर तक छोड़ाते हैं नहीं तो रात भर तुम लोग यूँ ही दिवार से टकराते रहोगे और वहां तुम्हारा सैंटा आकर चला भी जाएगा फिर मम्मे पापा ने गट्टु चिंकी का हाथ पकड़ कर उन्हें उनके कमरे में बिस्तर पर लिटा दिया और वापस चले आए गट्टु चिंकी आँखे बंद करके सैंटा को बुलाते रहे और देखते ही देखते सो गए रात के बारा बज गए और अचानक बेडरूम की खिड़की खुल गई लाल-लाल सूट पहना हुआ लाल-लाल टोफी पहना हुआ लम्बी सुफेद दाड़ी वाला प्यारा सा सैंटा आसमान से उतर कर गट्टु चिंकी के कमरे में आया था मेरी क्रिस्मस गट्टु चिंकी हे डियर आखे खोलो मैं तुम्हारा सैंटा तुमसे मिलने आया हूँ तो मैं धेर सारे गिप्स देने आया हूँ गट्टू चिंकी ने आखे खोल कर सेंटा को देखा तो उन्हें अपनी आखो पर विश्वासी नहीं हुआ सेंटा, सेंटा तुम सच में आ गए कई हम सपना तो नहीं देख रहे नहीं डियर, ये सपना नहीं सच है देखो, मैं तुम्हारे लिए अपनी पोटली भर के लाया हूँ इसमें बहुत सारे गिप्स, बहुत सारे चॉकलेट्स और बहुत सारे खिलाने है मांगो, जो चाहिए वो मांगो हम आज पूरी रात इंजॉय करेंगे फिर क्या, गट्टू चिंकी की फरमाईशे शुरू हो गई सेंटा, पहले तुम हमें बहुत सारे चॉकलेट्स दो और हाँ, ऐसे चॉकलेट्स दो, जिनसे हमारे दात खराब न हो नहीं तो हमारे खराब दात देखकर मम्मी पापा बहुत डाटेंगे सेंटा ने अपनी पोटली में हाथ डाला और बहुत सारे चॉकलेट्स निकाल कर गट्टू चिंकी को दिए चॉकलेट्स देखकर गट्टू चिंकी बेहाद खुश हुए उन्होंने चॉकलेट्स खाने शुरू कर दिए बहुत तीस्टी है मांगो और क्या चाहते हो मुझे एक प्यारी सी गुडिया और कलर बॉक्स चाहिए मुझे एक रिमोट कंट्रोल की कार चाहिए सेंटा ने फिर से पोटली में हाथ डाला और बहुत सारे खिलावने निकाल कर गट्टू चिंकी को दिए और भी बहुत सारे गिफ्ट्स दिये फिर सेंटा ने बहुत सारे रंग विरंगी गबारे निकाल कर फुलाए गट्टू चिंकी हवा बन कर गबारों के साथ साथ इधर उधर उड़ने लगे इस प्रकार सेंटा ने रात भर गट्टू चिंकी के साथ बहुत फन किया और फिर सब लोग ठक गए थैंक यू सेंटा, अब हम ठक गए है, सो जाते हैं, तुम भी सो जाओ सेंटा तो गट्टू चिंकी से भी ज्यादा ठक गया था वो जट से विस्तर पर सो गया और गट्टू चिंकी सेंटा से चिपक कर सो गए सुवा गट्टू चिंकी की नीम खुली लेकिन सेंटा तो सो रहा था उन्होंने देखा कि सेंटा की लंबी-लंबी दाड़ी छुटकर नीचे गिर गई थी और सेंटा पापा की तरह दिख रहा था गट्टू चिंकी जोर से चलाए पापा? अब आज सुनकर सेंटा यानि पापा जाग गए और मम्मी भी भागती हुई आई तो पापा आय थे सेंटा बनकर और हमें लगा सच्ची मुच्ची का सेंटा आया है ये सुनकर मम्मी हसते हुए बूली Merry Merry Christmas बच्चो कल रात सेंटा के लिए तुम्हारी excitement देख कर हमने प्लान किया और पापा ने सेंटा बनकर तुम्हें इंजॉय करवाया तो बच्चो कैसे किया मैंने सेंटा का रोल? Perfect, हमने बहुत इंजॉय किया हाँ हाँ हमने बहुत इंजॉय किया और मैंने भी बच्चो सेंटा सच मुझ होते हैं या नहीं ये तो नहीं पता लेकिन हमारे पेरेंस ही हमारे असली सेंटा होते हैं बिना मांगे वो हमारी सारी जरूरते पूरी करते हैं इसलिए उनका हमेशा सम्मान करो और खुश रहो हैपी क्रिस्मस पापा, मम्मी, आप हमारे ग्रेट, ग्रेट, ग्रेट सेंटा हो हाँ, मम्मी, पापा, आप हमारे ग्रेट, ग्रेट, ग्रेट सेंटा हो हैपी क्रिस्मस ऐसा कहकर, गट्टु चिंकी ने अपने ग्रेट सेंटा को यानि अपने पापा को और अपने मम्मे को गले लगा लिया